हाय दोस्तों, आठ बज चुके हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, हर शाम आठ बजे हमारा लाइव क्लास चलता है। तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपका G.K का टेस्ट लूँगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर पंद्रह क्वेश्चन बहुत कम हो रहे हैं, ठीक है, इसलिए हम कल से कोशिश करेंगे आपका बीस तीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन लाएंगे और तीस क्वेश्चन का ऑप्शन वाइज डिस्कस करेंगे, ताकि आपका एक क्लास से ना सौ क्वेश्चन कवर हो जाएगा, ठीक है। उस तरह का हम इंक्लूड करेंगे कल से। और आज आज जो है आपका बीस क्वेश्चन इंक्लूड किया है, ठीक है। आप जित इतने दिनों में जो भी पढ़ा है ना उनका आपका आज टेस्ट है, ठीक है। तो आज ईमानदारी से टेस्ट देना और बताना कि आपका कितना होता है, ठीक है। अगर आप यहाँ से भाई पंद्रह सोलह क्वेश्चन कर पाते हैं तो मान के चलना आपका जो प्रिपरेशन है बहुत ही अच्छा प्रिपरेशन है, ठीक है। उसी हिसाब से आप आगे भी प्रिपरेशन बढ़ाते जाइए, बिल्कुल इसी लेवल का एग्जाम आएगा, ठीक है। तो ज़्यादा बात नहीं करते हुए हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है हमको कि श्रीलंका का पुराना नाम क्या है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ अपना जो आंसर है वो लाइव चैट में ज़रूर दे, ठीक है। श्रीलंका का जो पुराना नाम होगा वो क्या होगा, सिलोन होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, बिल्कुल मान के चलना ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। या अगर नहीं आया तो इस लेवल का ये क्वेश्चन बिल्कुल आएगा भाई, इसी लेवल का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। जो आज मैं कराऊंगा ना उनको ध्यान से कर लेना भाई, बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट सारा क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन पूछा है कि हे राम किसके कवर में लिखा गया था, हे राम निम्न में से किसकी कवर में लिखा गया था, आप सभी को बताना है। तो इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए जो बच्चे बोल रहे हैं ना उनका राइट आंसर होगा, यानी कि महात्मा गांधी जी के कवर में लिखा गया था हे राम, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तो तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि पटना किस नदी के तीर पर स्थित है, आप सभी को बताना है भाई। बहुत अच्छा, जो बच्चे ऑप्शन बी बोल रहे हो ना गंगा, उनका ही राइट आंसर होगा, ठीक है। गंगा नदी के तीर पे जो है वो पटना स्थित है, ठीक है। और गंगा नदी के और दो शहर भी स्थित है, वो दोनों भी याद कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मेरा पीडीएफ में सारा कुछ दिया हुआ है, देख लेना, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछता कि दिल्ली कौन सी नदी के तीर पर स्थित है, तो दिल्ली जो होगा ये यमुना नदी के तीर पर स्थित है, और ताजमहल जो है वो भी यमुना नदी के तीर पर स्थित है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि भारत में लिग्नाइट प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है, ठीक है। भारत में लिग्नाइट प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है, आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन डी जो बच्चे बोल रहे हैं ना उनका राइट आंसर होगा, ठीक है भाई। सोच समझ के थोड़ा आंसर देना है, ऐसा नहीं कि जो मन में आए वो लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर नहीं आता तो आप मन में सोच लीजिए कि ये स्किप कर दिया मैंने, ठीक है। अगर आप वहाँ पर एग्जाम हॉल में भाई अगर आपको नहीं आता तो मत करना, ठीक है, वरना आप गलत आंसर दोगे तो आपको जो है वो नंबर माइनस हो जाएगा, ठीक है, इसका भी ध्यान रख लेना है। माइनस नंबर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है भाई Indian Army के एग्जाम में, गलत चीज़ नहीं करके आना है। वो हो सके तो आप छोड़ दो, अगर आपका भाई पैंतीस छत्तीस हो गया ना तो आप ज़्यादा मत रिस्क लो, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम पाँच नंबर क्वेश्चन की ओर। तो पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Which place in India receive maximum average rainfall, ठीक है, ये एवरेज पूछा है, इसका ध्यान रख लेना। हिंदी में बोल रहा हूँ मैं, भारत में किस स्थान पर अधिकतम औसत वर्षा होती है, आप सभी को बताना है, ठीक है। इसका आंसर जो होगा वो जो बच्चे ऑप्शन बी बोल रहे हो ना उनका राइट होगा, ठीक है, और बाकी सबका गलत है भाई। ऑप्शन बी जो है ना भाई इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना भाई। चेरापूंजी जो है इसका राइट आंसर होगा। हम मतलब मैं आप लोगों का अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है, फटाफट मैं आंसर बोल दूंगा। और कल से जो है मैं कोशिश करूंगा 25-30 क्वेश्चन इंक्लूड करो और वहां से आपका जो है ना वो मतलब भाई ऑप्शन वाइज भी डिस्कस करूंगा, ताकि आपका एक क्लास में मिनिमम आपका 100 जो क्वेश्चन है वो कवर होना चाहिए, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा भाई, आजकल मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन पर प्रेशर है और भी बहुत सारा काम होता है, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, इसलिए तो मुझे माफ़ कर देना। कल से मैं कोशिश करूँगा पूरा अच्छे से कवर करने का, हर एक क्लास में आपका 100 क्वेश्चन कवर कर दूंगा, ठीक है। तो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि भाई द्रोणाचार्य अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, आप सभी को बताना है। तो बहुत खूब लगभग सभी ने राइट आंसर दे दिया है पहले से ही। द्रोणाचार्य जो होगा वो स्पोर्ट्स से होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई दिलवाड़ा टेम्पल कहाँ पर स्थित है, आप सभी को बताना है। दिलवाड़ा मंदिर जो है वो कहाँ पर है, आप सभी को बताना है। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन बी जो बच्चे बोल रहे हो ना माउंट आबू, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम 9 नंबर क्वेश्चन की ओर। तो 9 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है कि भारत में यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार किस राज्य में है, आप सभी को बताना है। इसका राइट आंसर दीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मान के चलना कि इसी लेवल का आपका Indian Army में एक क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन सी जो बच्चे बोल रहे हो ना झारखंड, उनका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 10 नंबर क्वेश्चन की ओर। तो 10 नंबर क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई। ये क्वेश्चन जो है जो वेस्ट बंगाल के मेरे साथी है ना उनके लिए नहीं आएगा, ठीक है। जो बाकी दूसरे राज्य से है ना, जो भाई त्रिपुरा से है, आसाम से है, जो मेरे राजस्थान के साथी है, मध्य प्रदेश के है, झारखंड के है, भाई उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा है कि कैलकाटा यानी कि भाई कैलकाटा जो था ये पुराना नाम था, अब जो नया नाम है वो कोलकाता हो गया, ठीक है। Kolkata is situated on which river, Kolkata किस नदी के तीर पर स्थित है, आप सभी को बताना है। तो कोलकाता जो होगा वो हुगली नदी के तीर पर स्थित होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। हावड़ा ब्रिज, ईडन गार्डन ये भी कोलकाता में है और विक्टोरिया मेमोरियल भी कोलकाता में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई विक्टोरिया मेमोरियल। और सुंदरबन से जो है ना वहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे, कभी बहुत बार देखा मैंने Indian Army के कि सुंदरबन से एक क्वेश्चन बहुत बार आता है, तो इसलिए मैं हर बार डिस्कस कर देता हूँ ताकि आपका भाई टाइम सेव हो सके, ठीक है। सुंदरबन से पूछेगा तो अब मैं बोल दे रहा हूँ सुंदरबन जो है वो एक डेल्टा है, ठीक है। और सुंदरबन में भाई रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस है और सुंदरबन जो है वो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, कौन किसके साथ संबंधित है, ये ये सारा चीज़ याद कर लेना भाई, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन बनता ही है हर बार एग्जाम में, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा है कि विजय कुमार किसके साथ संबंधित है, विजय कुमार निम्न में से किसके साथ जुड़ा हुआ है, आप सभी को बताना है। तो बहुत खूब, जो बच्चे ऑप्शन सी बच्चे बोल रहे हो ना, शूटिंग के साथ संबंधित है विजय विजय कुमार, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। और मैं बोल दूँ भाई, जो बच्चे मुझे पेमेंट कर चुके हो उसके बाद कॉल नहीं किया भाई, उन लोगों के मैं बोल दूँ भाई प्लीज़ एक बार कॉल कर लेना, ठीक है। जो बच्चे पेमेंट करने के बाद मुझे कॉल किया था ना, बाद में भी कॉल किया था एक बार, तो उनके लिए नहीं है। जो बच्चे पेमेंट करने के बाद एक बार भी कॉल नहीं किया, व्हाट्सएप पे सिर्फ स्क्रीनशॉट भेजा या फिर मतलब व्हाट्सएप पे मैसेज किया, उनको भाई मैं बोल रहा हूँ एक बार प्लीज़ आप लोग कॉल कर लेना, ठीक है। जिनका मैंने बोला ना आपको एक तारीख मिलेगा, रजिस्ट्रेशन हो गया, या फिर आपने पेमेंट करने के बाद कॉल किया था, उनका रजिस्ट्रेशन हो गया कन्फर्म, ठीक है। आपको जो है एक तारीख पीडीएफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जो बच्चे पेमेंट करके ही सिर्फ छोड़ दिया, कॉल ना मैसेज ना कुछ नहीं किया, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। व्हाट्सएप पे मैसेज करने से भी नहीं होगा, ठीक है, आपको कॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो बच्चों ने भाई पेमेंट कर दिया है पर कॉल नहीं किया, मैं उनको बोल रहा हूँ कल सुबह नौ से लेके बारह बजे के बीच कॉल कर लेना। और भाई हर रोज़ मैं नौ से लेके बारह बजे आपका कॉल उठाऊंगा। जिन बच्चों का जो भी प्रॉब्लम है वो नौ से लेके बारह बजे तक कॉल कर लेना, ठीक है। और जिनको पीडीएफ चाहिए भाई वो प्लीज़ नौ से लेके बारह बजे मेरे को कॉल कर लेना। और मेरा नंबर जो है वो फर्स्ट कमेंट में पिन किया होगा और भाई आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। मैं प्लीज़ आप सभी को बोल रहा हूँ, जो बच्चे मेरे से पीडीएफ ले रहे हो ना एक तारीख, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ प्लीज़ आप बस वो पीडीएफ के ऊपर ज़्यादा फोकस करना। पीडीएफ आप ध्यान से रट लेना भाई, एक क्वेश्चन भी मत छोड़ना, आपका गारंटी मैं देता हूँ आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, आप पीडीएफ अच्छे तरीके से पढ़ना, आपका भाई क्वेश्चन जो है ना गारंटी है मेरा, आपका जॉब हंड्रेड परसेंट हो जाएगा भाई। आपको जॉब से मतलब है ना, बिल्कुल आपका जॉब गारंटीड हो जाएगा, ठीक है। इसका ध्यान रख लेना, बहुत ही अच्छा अच्छा चीज़ इंक्लूड किया है। तो बढ़ते हैं हम इस क्वेश्चन के ऊपर। तो विजय विजय कुमार जो होगा वो शूटिंग के साथ संबंधित होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। तो बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि द ओल्डेस्ट रिफाइनगार इन इंडिया, ठीक है, इसका आंसर दीजिए। भारत में सबसे पुराना तेल मतलब रिफाइनगार कहाँ पर है, आप सभी को बताना है। तो बहुत खूब, जो बच्चे डिग बॉय बोल रहे हो ना उनका राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए में होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तो तेरह नंबर क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आपका, यहाँ से एक क्वेश्चन भाई आने का बहुत चांस है भाई। देखिए भाई ये इस टाइप का क्वेश्चन मैंने बहुत बार देखा है कि टीडीएन में ज़्यादा अच्छे आ, आते हैं, ठीक है। तो टीडीएन बच्चे जो है इस टाइप का क्वेश्चन को थोड़ा फोकस कर लेना, ठीक है। तो क्वेश्चन ये पूछा है कि निम्न में से कौन से सत्र मतलब नोबेल पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में नहीं दिया जाता, ठीक है, नहीं दिया जाता है ये पूछा है, ठीक है, इसका ध्यान रख लें। यहाँ से दो क्वेश्चन पूछता है बनता है, ठीक है।
जो बाकी सारा ऑप्शन होगा ना, मतलब वहाँ पर दिया जाता है, ठीक है। आपको ये भी याद कर लेना है, जैसे कि भाई शांति में नोबेल दिया जाता है, केमिस्ट्री में नोबेल दिया जाता है, फिजिक्स में नोबेल दिया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो यहाँ से नोबेल प्राइज़ दिया जाता है, ये भी आपका एक क्वेश्चन बन गया। और म्यूजिक से जो है वो नोबेल नहीं दिया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। म्यूजिक पे जो है वो ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है भाई। यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनेगा कि कौन से दिन क्या आता है भाई। जिस लेवल का आपका Indian Army का एग्जाम होता है ना, मैंने बिल्कुल उसी लेवल का मतलब करके रखा है, ठीक है। जहाँ से भी एक क्वेश्चन आता है मैंने उसी लेवल का एक क्वेश्चन ला के रख दिया, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके बिल्कुल किस मॉडल का आपका एग्जाम होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा है कि एड्स डे कौन से दिन को मनाया जाता है, तो बहुत ही अच्छा है, आपका तैयारी बहुत ही अच्छा है भाई। एड्स डे जो है वो फर्स्ट दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। और भाई ह्यूमन राइट डे जो है मानवाधिकार दिवस वो होगा दस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो भाई टेलीविज़न किसने किसने खोज किया था आप सभी को बताना है। टेलीविज़न का खोज जो है वो किसने किया था आप सभी को बताना है। बहुत खूब, जो बच्चे ऑप्शन बी बोल रहे हैं ना उनका राइट आंसर होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट, यानी कि भाई सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर। तो सोलह नंबर क्वेश्चन की पूछा है कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखा था, भारत की खोज किसने लिखा था, आप सभी को बताना है। तो जो बच्चे ऑप्शन डी बोल रहे हो ना उनका ही राइट आंसर होगा, ठीक है, यानी कि जवाहरलाल नेहरू ने लिखा था डिस्कवरी ऑफ इंडिया, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि प्लानिंग कमीशन कौन से साल शुरू किया गया था, आप सभी को बताना है। प्लानिंग कमीशन कौन से साल को सेटअप किया गया था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई। इसका आंसर जो होगा ना ऑप्शन बी जो बच्चे बोल रहे हैं ना 1950 में इसका राइट आंसर होगा। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। चिपको मूवमेंट वाज स्टार्टेड भाई, चिपको आंदोलन किसने शुरू किया था आप सभी को बताना है। तो बहुत खूब भाई, सुंदर लाल बहुगुणा जो बच्चे पहले से ही बोल दे रहे हो भाई, आप लोगों का तैयारी सच में बहुत ही अच्छा है। बस आप इसी लेवल का भाई कंटिन्यू करते जाओ, आपको जो है ना Indian Army बनने से कोई नहीं रोक सकता। प्लीज़ मेरा जो पीडीएफ होगा उसको आप ठीक तरीके से रट लेना भाई, आपका सिलेक्शन जो है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है बहुत ही मेहनत करके हमने बहुत जगह से ख़रीदा है वो पीडीएफ, और आप लोगों को इतने कम दाम में दे रहा हूँ भाई। प्लीज़ आप उसको भाई सिर्फ अस्सी रुपया का माल समझ के मत पढ़ लेना भाई, इतना अच्छा मटेरियल्स कहीं नहीं मिलेगा आपको, बहुत ही अच्छा पीडीएफ है भाई। प्लीज़ आप उसका प्राइस के ऊपर मत जाइए, उसका वैल्यू बहुत है, आपका एक ज़िंदगी बना देगा उसका वैल्यू जो इतना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तो अठारह नंबर क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि the first Indian lady to become Miss World, ठीक है, मतलब भारत की प्रथम महिला कौन था जो मिस वर्ल्ड बना था, आप सभी को बताना है। तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा भाई, रीता फरिया होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। इसका आंसर जो होगा रीता फरिया। और रीता फरिया जो है उन्नीस सौ छियासठ में बना था मिस वर्ल्ड, नाइनटीन में बना था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। रीता फरिया जो है वो भारत की प्रथम महिला मिस वर्ल्ड बना था। तो आज का आखिरी क्वेश्चन और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि भाई आ, मतलब वंदे मातरम कहाँ से लिया गया था, ठीक है, वंदे मातरम जो है वो किससे लिया गया था आप सभी को बताना है। तो वंदे मातरम जो होगा वो आनंद मठ से लिया गया था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, इसी लेवल का आपका Indian Army का एग्जाम में आता है, जिस लेवल का आज मैंने करवाया ना भाई, इसी टाइप का आप क्वेश्चन पढ़ के जाना, आपका Indian Army का एग्जाम बिल्कुल भी सिलेक्शन आपका हो जाएगा, ठीक है। हम इस तरह का क्वेश्चन इंक्लूड करते हैं ताकि आपका जो है ना भाई वो सिलेक्शन में कोई बाधा ना आ सके, ठीक है। जैसे कि आप सभी को पता है मैंने आपको बोला था आज 20 क्वेश्चन का टेस्ट है, हमारा ख़त्म हो गया। प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से कि आप अपना जो कमेंट है ना वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है, कि आपका कितना होता है वो ज़रूर बताइएगा। अगर आप Indian Army की तैयारी कर रहे हो ना, आपका मेडिकल और भाई मतलब फिजिकल कंप्लीट हो गया, तो आपके लिए बेस्ट जगह है। यहाँ बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ाया जाता है आपको Indian Army के लिए। और भाई अगर आप चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करना। और हम आपसे मिलेंगे कल, मिलेंगे शाम आठ बजे, हर शाम मिलते हैं हम लाइव क्लास के साथ, तो देखना ना भूलिएगा Indian army studio के साथ, Indian army studio चैनल को। और भाई हम आपसे हर रोज़ आठ बजे लाइव आते हैं, तो भूलना मत, Indian army studio चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपका यहाँ से एक भी वीडियो ना छूटे, ठीक है। तो हम आज आपसे विदा लेते हैं, कल मिलेंगे आठ बजे, मिलेंगे पक्का आठ बजे, हर रोज़ मिलेंगे Indian army studio चैनल पे, तो देखना ना मत भूलिए Indian army studio चैनल को।